तो आपने कहावत सुनी होगी, खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे, तो वही कर रही है और क्या करेगी वो इससे ज़्यादा।
कांग्रेस में ही आपस में अब जंग छिड़ चुकी है कि जिस तरह से कब्रिस्तान और शमशान भूमि का मुद्दे को लेकर कांग्रेसी नगर सेविका SarahAkram ने एक नया बवाल खड़ा किया है। इस पे हम थोड़ा गहराई में जाते हुए जिन महाशय ने या जिन नगर सेवक ने ये विषय महानगर पालिका में लाया था, हम उनसे जानते हैं कि ये किस तरह का प्रस्ताव था जो पारित हुआ है।
मकसद था, एक तो पहला मकसद था कि वो गांव छोटा था, वहाँ पर उस समय लकड़े की व्यवस्था उचित तरह से लोगों को मिल नहीं रही थी, जिससे कि ये क्रियाक्रम करने में बहुत तकलीफ होती थी। कुछ संस्थाएं थी जो ये काम करती थी। ये प्रस्ताव 2005 या 7 में मैंने लाया। उस समय ये प्रस्ताव लाने का उद्देश्य यही था कि मरने के बाद में भी आदमी को कम से कम सही तरीके से उसको मुक्ति मिले। और इस तर्ज पे लाया क्योंकि मुंबई महापालिका उस समय 300 किलो लकड़े पूरे मुंबई में शमशानों में फ्री दे रही थी। तब मैंने ये विषय लाया कि बाबा भाईंदर की जितनी शमशान भूमि है उसमें महापालिका द्वारा लकड़ी की व्यवस्था की जाए। उस समय मेरे ख्याल से चंद्रकांत वैती उस समय उस सभागृह में नेता थे, उन्होंने इसका विरोध किया कि हम फुकट का नहीं लेंगे, ये नहीं लेंगे, या ये हिंदू को भी मिलना मिलता है तो क्रिश्चियन को भी मिले, मुसलमान को भी मिले। हमने बोला हम किसी को जाति पात के आधार पर प्रस्ताव नहीं लाया। अगर आपको लगता है मुस्लिम को मिलना चाहिए कब्रिस्तान को, इसमें सूचना करके आप इस प्रस्ताव को मंजूर कीजिए। लेकिन उस समय उन्होंने ध्यान नहीं दिया। हाँ, हमने इस बात का ध्यान रखा, जिन महानुभावों को फ्री में लकड़ी नहीं चाहिए वह महापालिका में स्वेच्छा से हज़ार रुपये की रसीद फड़वा सकते हैं। आज बहुत लोग हैं जो यहाँ पर हज़ार रुपये की अपना दफन के लिए या कहीं अपने जलाने के लिए लकड़ी का हज़ार रुपया भरते हैं, और जिनको लगता है कि नहीं हमारी ये आयपत नहीं है वो लोग फ्री में भी करते हैं। और ये प्रस्ताव लाने का उद्देश्य ये नहीं था कि किसी धर्म के किसी समाज का विरोध करना है, लेकिन जो मरने के बाद में इस परिवार को जो कठिनाई होती थी उसका किधर भी सोल्यूशन निकले, ये मेरा मेन उद्देश्य था। बाद में हमने यहाँ पर कफन मिलने का भी तकलीफ थी। हिंदू रिवाज में भी लकड़ा लगता है, लकड़े के साथ में कपड़ा लगता है, बाम्बू लगते हैं, पट्टी लगती है, काथा लगता है, नारियल लगता है, घी लगता है, ये सब चीज़ें लगती है। इसकी भी बहुत ज़रूरत थी। उस समय 1979 में मेरी उम्र मात्र 20 साल की थी। उस समय मैंने महापालिका से रिक्वेस्ट करके एक छोटी सी जगह ली। आज भी उस जगह में, महापालिका की जगह में पूरे हिंदू विधि से जो सामान चाहिए वो आपको मिलता है। उसमें हम किसी तरह का प्रॉफिट नहीं लेते हैं। और जो लावारिस आते हैं कोई या कोई जिसकी आयपत नहीं उसको पचास टका डिस्काउंट में भी सामान देते हैं। तो ये समाज कार्य है, इसमें राजकारण कोई भी करता है वो गलत है, भले वो कांग्रेस हो या बीजेपी या शिवसेना हो।
आ, लेकिन अभी जिस तरह से ये मुद्दा उठाया गया है कि एक कांग्रेस की ही कॉरपोरेटर उन्होंने बताया है कि ये सब फ्री में मिलना चाहिए, मुंबई में जिस तरह से मिलता है वहाँ के लोगों को, ऐसा MiraBhayandar के लोगों को मिलना मिलना चाहिए। क्या ये उनका मुद्दा जायज़ है या वो एक राजकारण है या एक स्टंट है, क्या कहेंगे?
देखिए, पहले तो उस समय भी विरोध नहीं किया था, जब उनको इस प्रस्ताव का मालूम था तो उसमें संशोधन आज भी कर सकते हैं। उस प्रस्ताव में संशोधन के रूप में वापस महासभा में लाए कि बाबा जो महापालिका की मालिकानी हक है कब्रिस्तान में या क्रिश्चियन लोगों के गिरजाघरों में जो उनकी मालमत्ता है, ऐसी जगह पर महापालिका लकड़ा के बाद में जो क्रिश्चियन दफन भूमि के लिए साहित्य लगता है या मुस्लिम लोगों को लगता है, मिलनी चाहिए। आज भी संशोधन हो सकता है। राजकारण करने से तो अच्छा वो मैडम जो नगर सेवक का विरोध कर रही है उस प्रस्ताव को संशोधन के रूप में लाके महापालिका में देना, प्रस्ताव पास करेंगे। लोगों की भावना है कि लोगों को मिलना चाहिए। लेकिन ये जरूर है, जिस तरह से मैं आपका चैनल से देखा, ये राजकारण षड्यंत्र अपना पाप छुपाने के लिए सब काम हो रहा है, बाकी इसमें कोई तथ्य नहीं है।
ये है ओम प्रकाश अग्रवाल जिन्होंने इस प्र, जो प्रस्ताव की शुरुआत अपने महानगर पालिका में लाए थे और इन्हीं के कारण आज यहाँ पर ये सुविधाएं मिल रही है। इनका भी मानना है कि इस प्रस्ताव को लेकर, इस मुद्दे को लेकर राजकारण न किया जाए। आइए अब हम जानते हैं कांग्रेसी कॉरपोरेटर zubairInamdar का क्या कहना है इस पूरे मामले में।
तक वो भी कांग्रेस में ही थी। मुझे अभी जब तक वो डिफेक्शन डिफेक्शन का कार्रवाई पूरी नहीं होती तब तक वो कांग्रेस में ही है। उनको मैं ये याद दिला दूँ। एक दूसरा, तीन हज़ार रुपये जो कब्रिस्तान में लिया जाता है, जो एक ट्रस्ट लेती है हमारी जामा मस्जिद अल शम्स, कब्रिस्तान जब अस्तित्व में आया, कब्रिस्तान को अस्तित्व में लाने के लिए भी इस ट्रस्ट के माध्यम से बहुत कार्रवाई की गई है। और इस ट्रस्ट ने इस कब्रिस्तान को जब अस्तित्व में लाया, महानगर पालिका के आरक्षण की जगह मिली, उसके ऊपर पूरी कार्रवाई, पूरी मेहनत इस ट्रस्ट ने किया, इस ट्रस्टीज ने की। अब तीन हज़ार रुपये जो लगता है वो आज तीन हज़ार रुपया हुआ, वो पहले सात आठ सौ रुपये से शुरू हुआ था, आज तीन हज़ार रुपये चला गया। वो काय का है? वो कफन का है। कफन के साथ में लगने वाला जो मसाला सामग्री वो है। बरगे लगते हैं, बरगे का मतलब जो लकड़ी लगती है हमको वो है, चटाई लगती है, और कफन खोदने वाले, कब्र खोदने वाले का मुआवजा, उसका मेहनताना, ये सब मिलाकर वो तीन हज़ार रुपये तक का खर्चा आता है जो हम लेते हैं। अब वो लेने की बात ऐसी है कि हर घर का, अगर किसी के घर में अगर कोई मौत हो जाए तो वो बाहर से कफन नहीं लेता, वो अपने घर का ही इंसान होता है जो उसके घर के नज़दीक के इंसान को कफन देता है या वो खर्च को उठाता है। कभी-कभी तो आस पड़ोस वाले कर देते हैं, क्योंकि ये कायम प्रथा उसको बड़ा सवाब समझा जाता है कि भाई मैंने कफन के कुछ हिस्से में अपना हिस्सा डाला खर्च में, तो इस तरह से यह है। बाकी इसमें कोई राजकारण की जगह नहीं और ये इस किस्म की बकवास करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि हिंदुओं में लकड़े मुफ्त मिलते हैं। अरे भैया, नगर पालिका में आपको जानकारी नहीं है, आप पहले जानकारी लो। आप अभी अभी नगर सेविका बनी थी, आपको अभी तक मुकम्मल जानकारी हुई नहीं है।
दफ जो शमशान भूमि है वहाँ पे लकड़ा जो है उसका एक हज़ार रुपये आज भी लिया जाता है जो लोग पैसा देना चाहते हैं। जो कहते हैं भाई हम पैसा नहीं दे सकते, हमको फ्री चाहिए, तो उनको लकड़ा सिर्फ फ्री है, बाकी की सामग्री हिंदू समाज में जो लगती है उनकी प्रक्रिया पूरी करने के लिए वो सारी सामग्री उनको लानी पड़ती है। क्रिश्चियन बरियल ग्राउंड में भी, चर्च में भी सिर्फ पाँच सौ रुपये लिया जाता है। चर्च इसके बाद कुछ नहीं करता, उसके बाद की पूरी कार्रवाई उनका अंडरटेकर जो होता है जिसके पास उनकी मैयत जाती है वो पंद्रह हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार रुपये तक का खर्चा है उनको। हमने उनके ऊपर डिफेमेशन का जो केस दर्ज किया है, तो एक अल्फाज में वो मुझे लगता है मुद्दे को मुझे ख़त्म कर देना चाहिए। तो आपने कहावत सुनी होगी, खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे, तो वही कर रही है और क्या करेगी वो। इससे ज़्यादा इंटरव्यू देखिएगा। मैं सबसे अपील करता हूँ, कई बार हमारे पास लावारिस लाशें आती हैं जिसके लिए सारा कुछ खर्चा जो है वो ट्रस्ट को करना पड़ता है। कई बार पुलिस लेकर आती है, कई बार ऐसे होते हैं लोग जो वाकई में नहीं पैसा दे सकते, तो ऐसे लोगों को ट्रस्ट पूरी तरह से फ्री करती है। हमने ऐसे भी लोग देखे जो वाकई में कफन दफन का भी सामान नहीं जुटा पाते। तो मैं आपके माध्यम से सब उन लोगों से गुजारिश करूँगा कि आप ऐसे लोगों के लिए अगर आप चाहो तो आपकी हलाल रोज़ी में से, हलाल कमाई में से जो आप आ, ऐसे लोगों को आप ट्रस्ट में पैसा जमा करें कि भाई हमारी तरफ से अगर ऐसा कोई आता है तो आप उसका कफन दफन करें। और सारा जी ने तो ऊपर वाले ने उनको बहुत कुछ दिया, उनको एक कर देना चाहिए, ऐसे बहुत सी बड़ी सी एक रकम लाकर ट्रस्ट में जमा कर देनी चाहिए इसी काम के लिए।